हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब ठीक होंगे और अपनी स्टडी को अच्छे से कर रहे होंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। आप लोग जो है अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इससे पहले जो है दोस्तों वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि हर अभ्यर्थी तक पहुंच सके। और दोस्तों जो लोग नए हों चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर ऑथेंटिक अपडेट जो है, हर वीडियो जो है आपको टाइम पर मिलती रहे। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो वीडियो तो देख रहे हैं, क्लास देख रहे हैं, बट जो है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो आप लोग प्लीज़ कर लीजिए क्योंकि जो भी आपको क्लासेस मिलेंगी वो टाइम पर मिले। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, उच्च क्रमीय चिंतन कौशल पर आधारित प्रश्न मांग करते हैं। ऑप्शन ए है एल्गोरिदम के ज्ञान की, बी है संकेतों और चित्रों के ज्ञान की, सी है कुछ सीमा तक संज्ञानात्मक प्रयास और ज्ञान की, डी है तथ्यों, नियमों, सूत्रों के ज्ञान की। उच्च क्रमीय चिंतन कौशल पर आधारित प्रश्न मांग करते हैं। दोस्तों ये किसकी मांग करते हैं? तो ये कुछ सीमा तक संज्ञानात्मक प्रयास और ज्ञान की मांग करते हैं। ऑप्शन सी आप देख पा रहे होंगे, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कक्षा तीन का बच्चा चार सौ बयासी को चार सौ बयासी पढ़ता है लेकिन उसे क्या लिखता है? Four double four double zero eight two लिखता है। यह शिक्षक के लिए किस ओर संकेत करता है? ऑप्शन ए है बच्चा ध्यान से सुनता है लेकिन स्थानीय मान की समझ स्थापित नहीं कर पाया है। बी है बच्चा संख्या की अभिव्यक्ति के विस्तारित रूप और लघु रूप में भ्रमित है। सी है शिक्षक को स्थानीय मान विषय तभी पढ़ाना चाहिए जब बच्चे संख्याओं को भली प्रकार लिखना सीख जाएं। डी है बच्चा कक्षा में एकाग्र एकाग्र नहीं है और ध्यान से नहीं सुनता। जैसा कि आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, कक्षा तीन का बच्चा है जो चार सौ बयासी को चार सौ बयासी तो पढ़ता है लेकिन उसे लिखता क्या है? चालीस हज़ार बयासी लिखता है। यह शिक्षक के लिए किस ओर संकेत करता है? यानी बच्चा जो है चार सौ बयासी को तो पढ़ ले रहा है, यानी उसको पढ़ने में नहीं प्रॉब्लम है, लिखने में प्रॉब्लम है। तो आप कौन सा ऑप्शन देख पा रहे होंगे? बच्चा ध्यान से सुनता है लेकिन स्थानीय मान की समझ स्थापित नहीं कर पाया है। बी है बच्चा संख्या की अभिव्यक्ति के विस्तारित रूप और लघु रूप से भ्रमित है। सी है शिक्षक को स्थानीय मान विषय तभी पढ़ाना चाहिए जब बच्चे संख्याओं को भली प्रकार से लिखना सीख जाएं। डी है बच्चा कक्षा में एकाग्र नहीं है और ध्यान से नहीं सुनता। ये तो होगा ही नहीं, बच्चा ध्यान से तो सुनता है लेकिन स्थानीय मान की समझ स्थापित नहीं कर पाया है। ऑप्शन ए दोस्तों ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, शैलजा विभिन्न तरीकों से संख्या को व्यक्त कर सकती है। उदाहरण के लिए four equal to two plus two अथवा यहाँ पे है four equal to one plus three. यहाँ पे दोस्तों ये माइनस नहीं है, फोर इक्वल टू है, four equal to one plus three. Typing में मिस्टेक हो जाती है तो इसको आप लोग जो है करेक्ट कर लीजिएगा, four equal to one plus three आदि। यह संख्या की किस विकासात्मक अवस्था पर है? ऑप्शन ए है विभाजनात्मक अवस्था, बी है गुणनखंडी अवस्था, सी है संक्रिय अवस्था, डी है परिमाण परिमाणात्मक अवस्था। आप लोग भी जो है इसका आंसर करिए, इसका क्या आंसर होगा? दोस्तों देखिए, जब शिक्षार्थी किसी संख्या को विभिन्न तरीके से व्यक्त करता है तो इससे जो है पता चलता है कि शिक्षार्थी संख्या की सक्रिय अवस्था की विकासात्मक अवस्था पर है। ऑप्शन सी आप देख पा रहे हैं, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमीदा अपने विद्यार्थियों के गणितीय योग्यताओं को समृद्ध करने के लिए उन्हें सदा संख्या प्रतिरूप का अवलोकन करने और परिकल्पना बनाने देती है। वह बोर्ड पर निम्नलिखित समस्याएं लिखती है और विद्यार्थियों से कहती है कि वे इसका उत्तर लिखें। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे twenty one divide seven equal to, यहाँ पे two point one divide zero point seven equal to zero point two one divide zero point zero seven equal to zero point zero two one divide zero point zero zero seven equal to. वह प्रश्नों के सेट के माध्यम से यह चाहती है कि विद्यार्थी यह अवलोकन कर सकें कि ऑप्शन ए है जब एक भाजक की दस से घटत होती है और दूसरे की दस की घात से बढ़त होती है तो गुणनफल समान रहता है। बी है यदि भाजक और भाज्य दोनों दस की घात से बढ़ाए या घटाए जाते हैं तो भागफल समान रहता है। सी है यदि भाजक और भाज्य दोनों दस की घात से घटाए जाते हैं तो भागफल भी दस की घात से घटता है। डी है जब एक गुणज को दस से विभाजित किया जाता है और दूसरे को दस से गुणा किया जाता है तो गुणनफल समान रहता है। जैसा कि इस क्वेश्चन को आप लोग समझ पा रहे होंगे, हमीदा अपने विद्यार्थियों की गणितीय योग्यताओं को समृद्ध करने के लिए उन्हें सदा संख्या प्रतिरूप का अवलोकन करने और परिकल्पना बनाने देती है। वह बोर्ड पर निम्नलिखित समस्याएं लिखती है और विद्यार्थियों से कहती है कि वे इसका उत्तर लिखें। और यहाँ पे आप लोग जो है सारा नंबर देख पा रहे होंगे, वह प्रश्नों के सेट के माध्यम से चाहती है कि विद्यार्थी यह अवलोकन कर सकें कि यदि भाजक और भाज्य दोनों दस की घात से बढ़ाए या घटाए जाते हैं तो भागफल समान रहता है। ऑप्शन बी, बी जो है आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये जो है आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। यदि भाजक और भाज्य दोनों दस की घात से घटाए बढ़ाए या घटाए जाते हैं तो भागफल समान रहता है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। इस क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। और दोस्तों ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके दिसंबर 2022 में सभी शिफ्टों में पूछे गए हैं, तो इन क्वेश्चन पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। और इस बार जो है दोस्तों आपका पूरा पूरा चांस है कि दिसंबर 2021 में जो आपका ऑनलाइन एग्जाम हुआ था और दिसंबर 2022 में जो एग्जाम हुआ था, ये सारे क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में मिलने वाले हैं। आप लोग जो है प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन को सॉल्व करिए और दिसंबर 2021 का जो है आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सारा जो है सब्जेक्ट वाइज आप लोग वहाँ से सॉल्व कर लीजिएगा। दिसंबर 2021 का जो है मैं करवा चुकी हूँ, दिसंबर 2022 का आपका जो है कंटिन्यू चल रहा है डेली, आप इसको देखते रहिएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, कक्षा पाँच के विद्यार्थी समस्या one upon two divide one upon three को सही तरीके से हल कर सकते थे, लेकिन वे इस समस्या का हल नहीं निकाल सकते थे कि आधे केक में कितने वन अपान थ्री केक के टुकड़े हैं। इसका कारण है ऑप्शन ए है समस्या कक्षा पाँच के लिए उच्च कठिनाई स्तर की है, बी है भिन्नों पर संक्रियाएं बिना संदर्भीकरण और भाषा सहायता पढ़ाई गई हैं, सी है विद्यार्थी इन दो समस्याओं की गणितीय तुल्यता को समझने के योग्य नहीं है, डी है विद्यार्थियों का भाषा विकास बहुत खराब है।
दोस्तों देखिए, इससे ये ज्ञात होता है कि भिन्न कक्षा में केवल अंकीय मान में पढ़ाई गई है, न कि संदर्भीकरण और भाषा सहायता से पढ़ाई गई है। ऑप्शन इसमें आप भी देख पा रहे होंगे, भिन्नों पर संक्रियाएं बिना संदर्भीकरण और भाषा सहायता पढ़ाई गई हैं। यही आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कक्षा तीन में दो अंकीय संख्याओं के व्यकलन को प्रस्तुत करने के लिए शिक्षक निम्नलिखित चरणों का अनुगमन करता है। चरण वन है स्थानीय मान व्यवस्था की समझ के साथ दो अंकीय संख्याओं की पुनरावृत्ति होना। चरण दो दिया है यह प्रदर्शित करने के लिए कि छोटी संख्या को बड़ी संख्या से घटाया जा सकता है, टैली चिन्हों का प्रयोग करना। चरण तीन दिया है स्थानीय मान के प्रत्येक कॉलम के अंतर्गत संख्याओं के व्यकलन का अनुप्रयोग करना। इस स्थिति में शिक्षक किससे पाठ का विकास कर रहा है? ऑप्शन ए है संक्रिया व्यवस्था संकल्पना परिकलन प्रक्रिया, बी है परिकलन प्रक्रिया व्यवस्था संकल्पना संक्रिया, सी है व्यवस्था संकल्पना परिकलन प्रक्रिया संक्रिया और डी आपका दिया हुआ व्यवस्था संकल्पना संक्रिया परिकलन प्रक्रिया। तो इससे इसमें पूछा है कि इस स्थिति में शिक्षक किससे पाठ का विकास कर रहा है। तो दोस्तों ऑप्शन सी आप देख पा रहे होंगे, व्यवस्था संकल्पना परिकलन प्रक्रिया और संक्रिया, सी ऑप्शन ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों यहाँ के जो क्वेश्चन है ना, ये आपको सीधे सीधे एग्जाम में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, विद्यार्थियों से ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोणों के मध्य संबंध स्थापित करने के लिए कहा जाता है। वे कई आकृतियां खींचते हैं, कोणों को मापते हैं और ये देखते हैं कि ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण समान है। इस केस में वेन हिले के विचार के अनुसार विद्यार्थी ऑप्शन ए है विश्लेषणात्मक स्तर पर है, बी है अनौपचारिक निगमन स्तर पर है, सी है निगमन स्तर पर है, डी है चाक्षुषीकरण के स्तर पर है। आप लोग भी इसका आंसर करिए। दोस्तों विद्यार्थी जब आकृतियों को बनाता है और उसे सही तरीके से मापता है तो वे हिले के अनुसार जो है विद्यार्थी जो है वो विश्लेषणात्मक स्तर पर है। ऑप्शन ए आप देख पा रहे होंगे, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा में शिक्षिका विद्यार्थियों की विभिन्न प्रकार से चतुर्भुज की परिभाषित करने की चतुर्भुज को परिभाषित करने के लिए कहती है, जैसे भुजाओं का प्रयोग, कोणों का प्रयोग, विकर्णी का प्रयोग आदि शिक्षिका का उद्देश्य है। ऑप्शन ए है विभिन्न परिप्रेक्ष्यों से चतुर्भुज को समझने में विद्यार्थियों की सहायता करना, बी है सभी परिभाषाओं को कंठस्थ करने में विद्यार्थियों की सहायता करना, सी है परिभाषाओं पर आधारित चतुर्भुज की सभी समस्याओं को हल करने में विद्यार्थियों की सहायता करना और डी है विभिन्न परिभाषाओं को खोजने में विद्यार्थियों की सहायता करना। ये सभी परिभाषाओं को कंठस्थ करना तो दोस्तों ये आपका होगा ही नहीं। देखिए जब शिक्षिका चतुर्भुज को परिभाषित करके उसके बारे में बताती है, जैसे भुजाओं का प्रयोग, कोणों का प्रयोग, तो इन सभी से शिक्षकों का उद्देश्य होता है कि शिक्षिका जो है विभिन्न परिप्रेक्ष्यों से चतुर्भुज को समझने में शिक्षार्थियों की सहायता कर रही है। ऑप्शन ए आप देख पा रहे होंगे, विभिन्न परिप्रेक्ष्यों से चतुर्भुज को समझने में विद्यार्थियों की सहायता करना, यही आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
कक्षा चार में बिंदु और रेखा पर ज्यामितीय पाठ के लिए इन आकलन निर्देश होंगे। ऑप्शन ए है सेंटीमीटर और इंचों में रेखा को परिशुद्ध रूप से माप सकता है, रेखा का नाम बता सकता है। बी है परिशुद्ध रूप से सेंटीमीटर और इंचों में रेखाखंड को माप सकता है और रेखाखंड के अंत बिंदुओं को चिन्हित कर सकता है। सी है रेखा किरण और रेखाखंड में अंतर कर सकता है और उन्हें परिभाषित कर सकता है। डी है रेखा और रेखाखंड में अंतर कर सकता है, बिंदु को चिन्हित कर सकता है, दी गई लंबाई के अनुसार परिशुद्ध रूप से रेखाखंड खींच सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कक्षा चार में बिंदु और रेखा पर ज्यामितीय पाठ के लिए इन आकलन निर्देश होंगे। आप लोग भी जो है इसका आंसर बताइए क्या होगा। दोस्तों देखिए कक्षा चार में बिंदु और रेखा पर ज्यामितीय पाठ के लिए आकलन के निर्देश होंगे रेखा और रेखाखंड, किरण में अंतर करना और उन्हें परिभाषित करना। ऑप्शन सी आप देख पा रहे होंगे रेखा, किरण और रेखाखंड में अंतर कर सकता है और उन्हें परिभाषित कर सकता है। यही आपका करेक्ट आंसर होगा। इस क्वेश्चन देखते हैं, किन दो संख्याओं को गुणा करने पर चौबीस गुणनफल प्राप्त होगा? यह प्रश्न ऑप्शन ए है बद बद्ध अंत वाला प्रश्न है क्योंकि इसके निश्चित संख्या में उत्तर है। बी है बच्चे को सामान्य समस्या समाधान रणनीतियों को सुझाता है ताकि वह सही उत्तर दे सके। सी है अधिसंज्ञानात्मक रूप से चिंतन करने में बच्चे की सहायता करता है। डी है मुक्त अंत वाला प्रश्न है क्योंकि इसके एक से अधिक उत्तर है। दोस्तों देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपको एक नंबर का मिलेगा। बद्ध अंत मुक्त अंत से क्वेश्चन आपका एक बनता है, तो इसको जो है आप लोग जो है अच्छे से देखिएगा क्योंकि यहाँ से एक नंबर आपका कंफर्म है। इससे यानी बद बंद अंत का जो क्वेश्चन होता है, मुक्त अंत वाला प्रश्न जो होता है, यहाँ से आपका एक नंबर बनेगा। यहाँ पे क्वेश्चन आप समझ पा रहे होंगे किन दो संख्याओं को गुणा करने पर चौबीस गुणनफल प्राप्त होगा, ये प्रश्न है। तो ये बंद यहाँ पे इन दोनों की तो बातें ही नहीं हो रही हैं। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आपके पास बचा है, बंद अंत वाला और मुक्त अंत वाला। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है किन दो संख्याओं को गुणा करने पर गुणनफल जो है चौबीस प्राप्त होगा, ये प्रश्न है। तो दोस्तों देखिए अगर चौबीस की हम लोग बात करें तो ये आप अगर देखें तो बारह बारह दूना चौबीस भी हो सकता है, ठीक है, आठ थ्री के चौबीस भी हो सकता है, ठीक है, तीन थ्री एट जा ट्वेंटी फोर भी हो सकता है। और हम लोग बात करें यहाँ पे सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर भी हो सकता है, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप जो है चौबीस कहीं से भी ला सकते हैं, यहाँ से भी ट्वेल्व और टू का जो है मल्टीप्लाई करके भी ला सकते हैं, एट थ्री का करके ला सकते हैं, थ्री एट का करके ला सकते हैं, सिक्स फोर का करके ला सकते हैं और फोर सिक्स का जो है करके ला सकते हैं। तो आप ये कहीं से भी ट्वेंटी फोर आपका आना चाहिए, चाहे आप बच्चा जो है कहीं से करे, ठीक है। तो ये जो होगा मुक्त अंत वाला होगा, यानी ऑप्शन डी आप देख पा रहे होंगे। ऐसा कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो वो मुक्त अंत वाला होगा, जिसका आंसर सिर्फ वही आए करने पे, ठीक है, तो वो जो है बद अंत वाला होता है। तो यहाँ पे जो बच्चा अगर आप क्लास में दे रहे हैं बच्चों को ऐसा करने को, इस टाइप का क्वेश्चन दे रहे हैं, तो कोई बच्चा जो है सिक्स इंटू थ्री कर दे, सिक्स इंटू फोर कर देगा, कोई बच्चा जो है एट इंटू थ्री कर सकता है, कोई बच्चा जो है ट्वेल्व इंटू टू कर सकता है। तो हर बच्चे का जो आंसर होगा वो अलग अलग होगा, ठीक है। और अगर आप वही बद अंत वाला अगर क्वेश्चन देते हैं तो हर बच्चा जो है सेम ही प्रोसेस अपनाएगा। तो इस तरह से जो है आप इसमें डिफरेंस कर सकते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे एक नंबर आपका कंफर्म है जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, मुक्त अंत वाला प्रश्न है, क्योंकि इसके लिए एक से अधिक उत्तर हैं, ठीक है, यानी एक से इसके अधिक उत्तर हैं, जैसा कि मैंने डिटेल में पूरा बता दिया है। तो दोस्तों ये थे आज के दस क्वेश्चन, और इन दस क्वेश्चन में आप कितना कर पाए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो है अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, अपना लव और सपोर्ट बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you. खुश रहिए, पढ़ते रहिए।